ये है हमारा chapter 13 pressure belts and types of wind का लेक्चर थ्री। इसके पहले लेक्चर में हम क्या पढ़े हैं? विंड्स का पहला टाइप पीरियोडिक और परमानेंट विंड। इस लेक्चर में हम उसका विंड का सेकेंड टाइप पढ़ेंगे, सेकेंडरी विंड और पीरियोडिक विंड और seasonal wind. Periodic wind, seasonal wind और सेकेंडरी विंड, इस विंड के भी तीन नाम है। ये विंड क्या है? These are the winds which change their direction periodically with the change in season. इसमें क्या है, ये विंड क्या है, जो विंड का डायरेक्शन है वो सीजन के हिसाब से चेंज हो रही है। कैसे चेंज हो रही? जैसे सीजन चेंज हो रहा है वैसे विंड की डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। ऐसे विंड को हम क्या कहते हैं? सीजनल विंड कहते हैं। सीजनल winds के भी दो टाइप हैं, monsoon और लैंड एंड वैली ब्रिज। पहला देखते हैं monsoon क्या है। monsoon अरेबिक वर्ड है मौसम। monsoon किससे लिया गया है? एक अरेबिक वर्ड मौसम से। मौसम का मतलब क्या होता है? सीजन। समझ में आया? Monsoon system is typically developed over the southern and south eastern part of Asia. Monsoon system ज़्यादातर कहाँ पर रहता है? monsoon का जो सीजन है ये कहाँ पर रहता है ज़्यादातर? एशिया के साउदर्न पार्ट में और साउथ ईस्टर्न पार्ट में। कहाँ पर रह, रहता है ये? एशिया के साउदर्न पार्ट में, इधर साउदर्न पार्ट में और साउथ ईस्टर्न पार्ट में, मतलब इतने रीजन में क्या है? monsoon है। समझ में आया? एशिया के साउदर्न पार्ट और साउथ ईस्टर्न पार्ट में। monsoon के भी दो तरह के monsoon है। कौन से? South west monsoon and north east monsoon. क्या है सीजनल विंड? जो विंड डायरेक्शन, जो विंड की डायरेक्शन सीजन के हिसाब से चेंज हो रही है, ऐसे को हम क्या, इस ऐसे विंड को हम क्या कहते हैं? सीजनल विंड कहते हैं। क्या है? These are the winds which change their direction periodically with the change in season. जैसे सीजन चेंज हो रहा है वैसे विंड की डायरेक्शन भी चेंज हो रही है। monsoon किस, monsoon का मतलब क्या होता है, मीनिंग क्या है? सीजन। monsoon सिस्टम ज़्यादातर कहाँ पर देखा जाता है? साउदर्न पार्ट ऑफ एशिया में और south eastern part of Asia. Asia के साउदर्न पार्ट में और साउथ ईस्टर्न पार्ट में एशिया के। monsoon कौन सा है? South west monsoon and north east monsoon. सबसे पहले हम देखते हैं south west monsoon क्या है, इसे आप नोट कर लीजिए। ये है monsoon का पहला type south west monsoon. South west monsoon क्या है, पहले हम देखते हैं एशिया में, या भी हम पढ़ चुके हैं कि एशिया में ज़्यादातर monsoon कहाँ पर देखा जाता है, एशिया में। अब क्या है, लैंड मास, ये लैंड मास है, ये ओशियन है। लैंड मास ये एशिया का लैंड मास है और ये है इंडियन ओशियन। कौन सा ओशियन है, इंडियन ओशियन। जब समर होगी, जब समर सीजन रहेगा, तब लैंड मास क्या होगी, हीट हो जाएगी। हीट होने की वजह से टेम्परेचर ज़्यादा है, टेम्परेचर ज़्यादा है तो प्रेशर क्या होगा, लो प्रेशर होगा। टेम्परेचर ज़्यादा है तो प्रेशर लो होगा। तो एशिया में टेम्परेचर ज़्यादा है तो एशिया के लैंड मास में प्रेशर कैसा लगेगा, लो प्रेशर। इंडियन ओशन में टेम्परेचर लो है तो प्रेशर कैसा होगा, हाई प्रेशर होगा। इंडियन ओशन टेम्परेचर कैसा है, टेम्परेचर लो है, कूल है, इसकी वजह से इंडियन ओशन में प्रेशर हाई होगा। ये हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि विंड हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर में मूव कर रही है। कहाँ से कहाँ विंड ब्लो कर रही है, हाई प्रेशर से लो प्रेशर में। Pressure over Indian Ocean is higher due to low temperature. Indian Ocean में प्रेशर हाई है, क्यों? क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर लो है। There is a pressure gradient from ocean to land. ये हम प्रेशर ग्रेडियंट क्या है, प्रेशर के दो प्रेशर के बीच का जो डिफरेंस है। अब ये देखिए, एशिया में लो प्रेशर है, इंडियन ओशन में हाई प्रेशर है, तो इन लैंड मास और ओशन के बीच में क्या है, प्रेशर ग्रेडियंट है, प्रेशर का डिफरेंस है। ये समझ में आया। नेक्स्ट पॉइंट है, this leads to south west monsoon winds blowing from Indian Ocean to the land mass of Asia. इसे हम साउथ वेस्ट monsoon क्यों कह रहे हैं? क्योंकि जो विंड है वो कहाँ से कहाँ ब्लो कर रही है, इंडियन ओशियन से एशिया के लैंड मास में। इंडिया के ओशियन से एशिया में क्यों ब्लो कर रही है? क्योंकि इंडियन ओशियन का प्रेशर कैसा है, हाई प्रेशर है, और लैंड मास का प्रेशर कैसा है, लो प्रेशर है। इंडियन ओशन में हाई प्रेशर है तो हाई प्रेशर से कहाँ मूव करेगी, लो प्रेशर में, मतलब इंडियन ओशियन से एशिया में मूव कर रही है। ये क्या है, इंडियन ओशियन कहाँ पर है, साउथ में, और एशिया का पार्ट ये है वेस्टर्न साइड, साउथ वेस्ट, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं, साउथ वेस्ट monsoon. अब हम नेक्स्ट पॉइंट्स देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट क्या है, south west monsoon winds blowing from ocean to land carry moisture and causes rainfall in summer season over India and its neighbouring lands.
क्या है? South west monsoon wind कहाँ से कहाँ ब्लो कर रही है? ओशियन से लैंड मास में। साउथ पार्ट में क्या आ रहा है? एशिया के साउदर्न रीजन में क्या आ रहा है? इंडिया आ रहा है। और इंडिया के आसपास का जो लैंड है, जो कंट्री है, वो आ रहा है। अब क्या है, जब ओशियन से ये एशिया है और ये ओशियन है, ओशियन से जब विंड लैंड मास की तरफ ब्लो करेगी तो क्या अपने साथ क्या करेगी? मॉइस्चर को ले, विंड अपने साथ क्या करेगी? मॉइस्चर को लिए है। विंड के पास, विंड में क्या प्रेजेंट हो रहेगा? मॉइस्चर। मॉइस्चर ले रही है ओशियन से और फिर कहाँ पर ब्लो करके आ रही है? लैंड मास में। अब यही मॉइस्चर यहाँ पर क्या होगा? क्लाउड का फॉर्मेशन होगा और फिर रेनफॉल होगी। यही क्या है? monsoon है। अब ये इंडिया रीजन एशिया के साउदर्न पार्ट में क्या है? इंडिया है। इंडिया के और जो नेबरिंग कंट्री है वो है। अब मॉइस्चर कहाँ से? ओशियन से आ रहा है इंडिया की तरफ, इंडियन ओशियन से इंडिया की तरफ आ रहा है। क्या होगा? रेनफॉल। और ये रेनफॉल कहाँ पर होगी? इंडिया में। इसी की वजह से ये जो विंड ब्लो कर रही है इंडियन ओशियन से लैंडमास की तरफ, इसी की वजह से क्या हो रहा है? इंडिया में और उसके नेबरिंग कंट्री में रेनफॉल हो रही है। और ये किस सीजन में हो रही है? जून से सितंबर के बीच में रेनफॉल होती है। समझ में आया? ये क्या है? South west monsoon. ये कहाँ से कहाँ ब्लो कर रही है? ओशियन से लैंड में। कहाँ कहाँ पर? इंडिया में और उसके नेबरिंग लैंड्स में। कब हो रही है? किस मंथ में? जून से सितंबर के बीच में ये monsoon आ रहा है। इसे आप नोट कर लीजिए। फिर हम नेक्स्ट monsoon देखते हैं, north east monsoon. North east monsoon क्या है? During winter season Asian land masses becomes colder than sea and high pressure develops over land. अब क्या हो रहा है विंटर सीजन में, समर सीजन में क्या था? एशिया का जो लैंड मास है काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा था, लेकिन विंटर सीजन में क्या है? एशिया का जो लैंड मास है वो कैसा हो गया? कूल हो गया। किससे कूल हो गया? सी से ज़्यादा कूल हो गया। अब कूल हो, कूल हो गया लैंड मास तो वहाँ का प्रेशर कैसा होगा? हाई प्रेशर होगा। लैंड में हाई प्रेशर होगा क्योंकि कूल हो गया है। किससे? सी से ज़्यादा कूल हो गया है। सी से ज़्यादा कूल है तो सी से प्रेशर भी ज़्यादा लगेगा। एशिया के लैंडमास में सी के कंपैरिजन में प्रेशर भी ज़्यादा होगा। ठीक है। Winds blow from land to sea.
विंड हमेशा कहाँ से कहाँ ब्लो करती है? हाई प्रेशर से लो प्रेशर में। एशिया में प्रेशर हाई है, ओशन में प्रेशर लैंड मास के, एशिया के लैंड मास के कंपैरिजन में कम है। तो कैसा होगा? विंड कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? विंड से, विंड कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? लैंड से सी में। समझ में आया? समर सीजन में क्या हो रहा था? सी से मूव कर रही थी लैंड में, लेकिन विंटर सीजन में लैंड सी से ज़्यादा कूल हो रही है, ज़्यादा कूल हो रही है, तो प्रेशर भी क्या होगा? हाई होगा। सी के कंपैरिजन में लैंड का प्रेशर हाई होगा, तो विंड कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? लैंड से सी में ब्लो करेगी। Winds blowing from land to sea, wind start blowing from north easterly direction. Land से सी में मूव कर रही है, ये विंड किस डायरेक्शन में मूव कर रही है? नॉर्थ ईस्टर्ली डायरेक्शन में। किस डायरेक्शन में? नॉर्थ ईस्टर्ली डायरेक्शन में मूव कर रही है। ये समझ में आया? This is called north east monsoon. North easterly direction में मूव कर रही है, इसलिए हम इसे क्या कहते हैं? नॉर्थ ईस्ट monsoon कहते हैं। Wind is cold and dry. Land cool है, तो इससे जो विंड ब्लो करेगी वो कैसी ब्लो करेगी? कूल और कोल्ड और ड्राई विंड है। लैंड में वाटर का सी, सी में जितना मॉइस्चर है उतना लैंड में नहीं है। लैंड में मॉइस्चर नहीं है, इस वजह से रेनफॉल नहीं होगी। क्या है? लैंड से जब सी में जा रहा है तो कोई मॉइस्चर नहीं है, एकदम कूल है और ड्राई है। ड्राई विंड होने की वजह से कोई रेनफॉल भी नहीं होगी। लेकिन जो विंड सी से लैंड में आ रही थी उससे क्या हो रहा था? रेनफॉल हो रही थी। क्यों हो रही थी? क्योंकि सी में मॉइस्चर है। सी से विंड क्या कर रही थी? मॉइस्चर को अपने पास रख रही थी। अब क्या है? Part of north eastern Australia and East Africa also experience this type of wind. Australia का ईस्टर्न पार्ट, एशिया के साथ साथ जो ऑस्ट्रेलिया का ईस्टर्न पार्ट है, नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट और अफ्रीका का ईस्ट पार्ट, यहाँ पर भी ये विंड एक्सपीरियंस्ड है, मतलब यहाँ पर भी ऐसी विंड मिलती है। एशिया में ज़्यादातर, ज़्यादा एरिया में एशिया में ही मिलती है। कौन से विंड? monsoon. समझ में आया? ये क्या था? North east monsoon. अब हम देखते हैं सीजनल विंड, पीरियोडिक विंड और secondary winds का second type land and sea breezes. ये समझ में आया north east monsoon क्या है? विंटर में कहाँ से कहाँ मूव कर रही है? Asian land mass becomes colder than sea. अब सी से कूल है लैंड मास एशिया का, तो यहाँ पर हाई प्रेशर है सी से ज़्यादा, तो विंड कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? लैंड से सी में। लैंड में वाटर नहीं है, है लेकिन इतना भी ज़्यादा नहीं है जिससे रेनफॉल कॉज हो। सी में ज़्यादा वाटर है, पूरा वाटर ही वाटर है। क्या होगा? लैंड मास से जो विंड ब्लो कर रही है वो कैसी है? कोल्ड और ड्राई है। जब ये ब्लो करेगी विंड तो कोई भी रेनफॉल नहीं होगी। और ये विंड कहाँ कहाँ पर भी देखने को मिलती है? नॉर्थ ईस्टर्न ऑस्ट्रेलिया में और ईस्ट अफ्रीका में। ठीक है, आप इसे नोट कर लीजिए। लैंड एंड sea ब्रिजेस क्या है? पहले हम देखते हैं कि sea breeze क्या है, फिर हम देखेंगे land breeze क्या है। These winds occur only during certain periods of day. जो लैंड और सी ब्रिजेस है ये डे के हिसाब से होता है, पीरियड्स ऑफ डे में होता है। ऐसा नहीं है कि इस मंथ में हो रहा है या फिर सीजन की वजह से, ऐसा नहीं है। ये कैसा हो रहा है? डे में। जो डे में इसका winds का ब्लोइंग जो है वो चेंज हो रही है, winds की डायरेक्शन चेंज हो रही है। कैसे? These winds are caused due to the difference in rate of heating and cooling of land masses and the ocean. हम पहले भी कई बार पढ़ चुके हैं कि लैंड मास और वाटर जो है, सी है, ओशियन क्या है, उनकी जो कैपेसिटी है हीटिंग और कूलिंग की वो क्या है, अलग-अलग है, वेरी कर रही है। ऐसा नहीं है कि लैंड मास और जो ओशियन है वो एक साथ हीट हो जाए या फिर एक ही साथ कूल हो जाए, ऐसा नहीं है। लैंड मास पहले हीट होती है और जो ओशियन है वो जल्दी कूल हो जाती है। During day land masses get heated more rapidly than neighbouring ocean. दिन में क्या होगा, सन की रेज है, दिन में सन की रेज आ रही है, इससे क्या होगा, जो लैंड मास है वो हीट हो जाएगी। और ये हम पहले पढ़ चुके हैं कि लैंड मास जल्दी हीट होती है। Land mass get heated more rapidly, काफ़ी जल्दी ओशियन से हीट हो रही है लैंड मास। जो लैंड मास के आसपास का जो एरिया है, जो ओशियंस है, उससे जल्दी लैंड मास हीट हो रही है। विंड अब लैंड मास हीट हो गई तो लैंड मास का प्रेशर कैसा होगा, प्रेशर लो होगा।
लैंड मास हीट हो रही है तो टेम्परेचर क्या होगा? टेम्परेचर हाई, प्रेशर लो होगा। ओशियन में ओशियन में प्रेशर कैसा है? प्रेशर हाई है। ओशियन में प्रेशर कैसा है? हाई है, क्योंकि वहाँ का टेम्परेचर लैंड मास से लो है। अब हाई प्रेशर है ओशियन में और लो प्रेशर है लैंड में, तो विंड कहाँ से कहाँ मूव करेगी, कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? ओशियन से लैंड में। कब? दिन में, ड्यूरिंग डे। डे में क्या होगा? ओशियन से लैंड की तरफ विंड ब्लो करेगी। ये विंड जब दिन में ब्लो कर रही है ओशियन से लैंड में, ऐसी विंड को हम क्या कहते हैं? सी ब्रिजेस कहते हैं। क्या कहते हैं? sea breeze कहते हैं। ये समझ में आया? Wind start blowing from sea to land in afternoon, these are called sea breeze. जो विंड दिन में आफ्टरनून में सी से लैंड में आ रही है, ऐसे विंड को हम क्या कहते हैं? sea breeze कहते हैं। इसे आप याद कैसे करेंगे कि sea breeze और land breeze में कंफ्यूजन मत होइएगा, कंफ्यूज मत होइएगा। ऐसे याद रखिए कि sea breeze क्या है? जो विंड ओशियन से सी से लैंड में आ रही है, कहाँ से आ, आ कहाँ से रही है? सी से आ रही है, तो ऐसी विंड को हम क्या कहेंगे? sea breeze कहेंगे। इतना समझ में आया क्या है? These winds are caused due to the difference in rate of heating and cooling of land masses and ocean. Ocean और लैंड मास के हीटिंग और कूलिंग के जो डिफरेंस है, इसकी वजह से विंड ब्लो कर रही है हाई प्रेशर से लो प्रेशर में। दिन में लैंड मास हीट हो जाएगी ओशियन से जल्दी, तो विंड कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? सी से लैंड में। समझ में आया? कहाँ से कहाँ ब्लो कर रही है? सी से लैंड में, क्योंकि सी का प्रेशर हाई है और लैंड का प्रेशर लो है। ऐसे विंड को, जो विंड दिन में आफ्टरनून में ओशियन से लैंड में आ रही है, ऐसे विंड को हम sea breeze कहते हैं। इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम देखते हैं land breeze क्या है। land breeze क्या है? एक पॉइंट ये देखिए, सॉरी फॉर मिस्टेक, ये पहले जो हम क्या बताए थे, इसके पहले गलती से हम ये बताए थे कि लैंड जल्दी कूल हो, जल्दी हीट हो रही है और ओशन जल्दी कूल, ऐसा नहीं है। लैंड, लैंड जो है वो कूल भी जल्दी हो रही है, हीट भी जल्दी हो रही है और कूल भी जल्दी हो रही है ओशियन से।
लैंड क्या है? लैंड ओशन के कंपैरिजन में हीट भी जल्दी हो रही है और कूल डाउन भी जल्दी हो रही है। उस पॉइंट में कंफ्यूजन हो गई थी, सॉरी फॉर दैट। अब देखते हैं land breeze. Air moving in form of sea breeze. जो ब्रिज, जो sea breeze है, जो एयर मूव कर रही है sea breeze के फॉर्म में, वो कैसी है? ह्यूमिड और कूल है। क्यों? क्योंकि वो विंड कैसी आ रही है? सी से आ रही है, तो सी से जो विंड आ रही है वो कैसी रहेगी? कूल है, ह्यूमिड, उसमें मॉइस्चर प्रेजेंट है। अब ये विंड क्या करेगी? जो सी ब्रिजेस है, जब सी से लैंड में आ रही है तो क्या करेगी? जो कूल है, विंड कूल है, तो लैंड मास, जिस लैंड मास में जा रही है उसका टेम्परेचर भी क्या होगा? टेम्परेचर लो करेगी। ये समझ में आया? नेक्स्ट पॉइंट है during night land cools more rapidly than ocean. Night में क्या हो रहा है? लैंड जल्दी कूल हो रही है ओशियन से। अब जल्दी कूल हो रही है तो लैंड का टेम्परे-, लैंड का प्रेशर कैसा हो जाएगा? लैंड का प्रेशर हाई हो जाएगा। ओशियन से जल्दी कूल हो रही है तो ओशियन का प्रेशर कैसा है? लैंड के कंपैरिजन में ओशियन का प्रेशर लो रहेगा। लैंड के कंपैरिजन में ओशियन का प्रेशर कैसा है? लो है। लैंड में प्रेशर ज़्यादा है क्योंकि यहाँ का टेम्परेचर ज़्यादा है, जल्दी कूल हो गया, टेम्परेचर लो है, जल्दी कूल हो गया लैंड। इसलिए क्या मूव करेगी विंड? कहाँ से कहाँ मूव करेगी? हाई प्रेशर से लो प्रेशर में। कहाँ से कहाँ मूव कर रही है? हाई प्रेशर से लो प्रेशर में। हाई प्रेशर कहाँ पर है? लैंड में। लो प्रेशर ओशियन में। कहाँ से कहाँ मूव करेगी? लैंड से ओशियन में। मूव कहाँ से कर रही है? लैंड से। कहाँ जा रही है? ओशियन में। अब मूव कहाँ से कर रही है? लैंड से। लैंड से मूव कर रही है, लैंड से ब्लो कर रही है। ऐसे विंड को हम क्या कहते हैं? land breeze कहते हैं। क्या कहते हैं? land breeze कहते हैं। ये समझ में आया क्या है? नाइट में लैंड जल्दी कूल हो रही है ओशियन से, तो लैंड का टेम्परेचर लो होगा, प्रेशर हाई होगा। ओशियन के कंपैरिजन में लैंड का प्रेशर क्या है? हाई है। ओशियन का लो है, तो लैंड, विंड कहाँ से कहाँ ब्लो करेगी? लैंड से ओशियन में। ऐसे विंड को हम कहते हैं land breeze. ये land breeze कब हो रही है? कब मूव कर रही है विंड? नाइट में। कब? ड्यूरिंग नाइट। और sea breeze during, during day में। समझ में आया? ये क्या था? पीरियोडिक और सीजनल और secondary wind. ये विंड का सेकेंड टाइप है। नेक्स्ट लेक्चर में हम पढ़ेंगे विंड का third type, local wind. Thank you for watching this lecture.